हेलो दोस्तों नमस्कार आप सभी कैसे हैं उमीद आप सभी बढ़िया होंगे दोस्तों आज इस वीडियो में आपको समझाओंगा एक छोटी स्लेप डालते हैं यदि उसका डायमेंशन दस दस यानि सो स्कॉर पिट खाप रूम बना रहे हैं तो उसके चट डालने में आपको फिनिसिंग तक कितना खर्चा आएगा स्लेप में कॉंक्रिट यूज करेंगे जिसका रेशो रहेगा एक देड तीन एक सिमेंट देड सेंट तीन एग्रिगेट और इसमें पांच इंची की ठिकनेस रहेगी दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है आप ये वीडियो लास्ट तक देखें ये आपके लिए काफी महत्पूर होने वाली है सबसे पहले बात कर लेते हैं सिमेंट की जिसके अंदर आपको 9 बेक लगने वाले और पर बेक की प्राइज है 370 रुपए यानि 3330 रुपए आपका टोटल खर्चा सिमेंट में आएगा यदि आप वाटर अपने को एड मिक्चर हो सिमेंट में लगेगा फिर बात कर लेते हैं सेंड की जिसमें जिसका 18 क्यूबिक फिट आपको सेंड लगेगी जिसकी प्राइज है 80 रुपए क्यूबिक फिट तो इंटू करता है तो 1440 रुपए आपका टोटल खर्चा सेंड में आएगा फिर बा इ constru लगेगा एक 178 केजी लगने मा ला है जिसकी मार्केट प्राइज से 68 रूपई है टो टो अब बात करता हैं तो 8,704 रुपए आपका उस्तिल में लगेगा और बेंड बेंडिंग वयर की बात कर रहे 28, atenção 4 रूपे आपका टोटल में लगने माले और लेवर की बात करें जो इसलिया भंदेगा उसका प्राइज रहता है पांच रुपए केजी तो 180 केजी अपना टॉटल लगा था उसमें इंटू करते हैं पांच का तो 640 रुपए टॉटल लेवर का लगेगा और दोनों को मिला के बात करें तो 9404 रुपए अपना टॉट अपना टॉटल एरिया था तो 3000 टॉटल खर्चा इसमें लगेगा फिर बात कर लेते हैं इलेक्टिकल फिटिंग की जिसके अंदर आपको चार लाइट लगेगी एक फेन बोक्स और पाइप बगरा मिला के टॉटल कोस्ट मेटरिल की 1100 रुपए लगेगी और करते हैं ग्रेंट टोटल की तो सिमेंड और एट मिक्चर की लगे थे 3670 रुपए सेंड की बात कर तो 1440 रुपए लगेंगे फिर एगरिगेट की बात करने तो 2450 रुपए लगेंगे इस्टील प्लस बेंडिंग वायर प्लस लेवर 945 रुपए सेट्रिंग में लगे 3000 रु कर दो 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 क